डिपार्टमेंट्स बेसिकली हैं हमारे पास, जहां ये है आपका बैंक, ये है आपका एसएससी का डिपार्टमेंट और ये है आपका रेलवे का डिपार्टमेंट। रेलवे का डिपार्टमेंट। तीन अलग अलग विभाग हैं जहां पर आप सब लोग की क्या आती है नौकरियां, आपके लिए नौकरियां आती हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो इन तीनों विभाग में ऐसी कौन सी नौकरी है जो आपके यहाँ, ठीक है, जो आपके लिए ट्वेल्थ बिहाफ पर यानी बारहवीं के बिहाफ पर आती है, वो हमें यहाँ पर समझना होगा। और अगर हम वो समझ जाते हैं तो हमारे लिए सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी और हम आगे के लिए तैयारी कर पाएंगे। देखिए, अगर मैं बैंक की बात करता हूं तो बैंक जितनी भी वैकेंसी देता है या क्लर्क से लेकर आगे किसी भी ऑफिसर लेवल की बात करूं, उसकी जो क्वालिफिकेशन होती है, जो उसकी क्वालिफिकेशन होती है वो ग्रेजुएशन होती है। वो क्या होती है, ग्रेजुएशन होती है। इसका मतलब यहां पर फॉर्म वो भर सकता है बैंक के जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखा होगा, ग्रेजुएट होंगे। जब मैं बात करता हूं एसएससी की, तो एसएससी में तीनों तरीके की ग्रेजुएशन वाली वैकेंसी भी आती है, ग्रेजुएशन वाली वैकेंसी भी आती है, हाँ ट्वेल्थ यानी बारहवीं वाली भी आती है और टेंथ वाली भी आती है। जब हम एसएससी की बात करते हैं मेरे दोस्तों, तो एसएससी की जब हम बात करेंगे तो एसएससी में दो वैकेंसीज ऐसी हैं जो ग्रेजुएशन के ऊपर आती हैं। एक है आपका सीजीएल की वैकेंसी और एक है आपकी सीपीओ की वैकेंसी। एक है आपके सीजीएल की वैकेंसी और एक है सीपीओ की वैकेंसी, हाँ यानी दिल्ली पुलिस एसआई जिसे कहते हैं सीपीओ को, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं ट्वेल्थ के बेसिस पर, तो ट्वेल्थ का बारहवीं के बेसिस पर एक वैकेंसी आती है सीएचएसएल की, बारहवीं के बेसिस पर एक वैकेंसी आती है सीएचएसएल की, और बारहवीं के बिहाफ पर वैकेंसी आती है दिल्ली पुलिस की, और बारहवीं के बिहाफ पर वैकेंसीज आती हैं दिल्ली पुलिस में। तो दिल्ली पुलिस में कौन सी आती हैं वो भी मैं अभी आगे बताने वाला हूं आपको। उसके बाद दसवीं के बिहाफ पर यहाँ पर वैकेंसीज हैं ज्यादा। दसवीं के बिहाफ पर अगर मैं बात करूं तो आप लोग का एक तो एमटीएस का पेपर है, एक आपका जीडी का पेपर है, हाँ एसएससी एमटीएस, एसएससी जीडी। उसके बाद अगर मैं बात करने की कोशिश करूं तो दिल्ली पुलिस का, दिल्ली पुलिस का भी एमटीएस, दिल्ली पुलिस का भी एमटीएस, ये भी दसवीं के बिहाफ पर होता है। तो यानी ग्रेजुएशन के लिए केवल दो पोस्ट, ट्वेल्थ के लिए सीएचएसएल की एक पोस्ट और दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रीरियल की पोस्ट, हेड कांस्टेबल की पोस्ट, ये पोस्टें आती हैं ट्वेल्थ के बिहाफ पर। किसके बिहाफ पर आती है मेरे दोस्तों? बारहवीं के बिहाफ पर दी जाती है। फिर जब हम आते हैं यहाँ रेलवे की जॉब्स में, तो रेलवे में आपको ये दिख रहा है, रेलवे में टोटल ये वैकेंसीज हैं जो आपकी आती हैं। तो देखो ग्रुप डी की वैकेंसी ये टेंथ के बिहाफ पर हो गई, एनटीपीसी सीबीटी टू की ये ग्रेजुएशन के बिहाफ पर हो गई, ये ग्रेजुएशन यानी जिन्होंने स्नातक कर रखा उनके लिए है, ठीक है। उसके बाद जेई की वैकेंसी, ये टेक्निकल हो गई, हाँ ये टेक्निकल हो गई। एएलपी में डिप्लोमा मांगा जाता है, हाँ एएलपी में डिप्लोमा, और एसआई में, हाँ एसआई और कांस्टेबल, एसआई की जब आप बात करोगे तो तो आपको ग्रेजुएशन लेना पड़ेगा, तब तक आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रेजुएशन। और जब आप बात करोगे कांस्टेबल की तो आपको दसवीं की बात करनी पड़ेगी, आपको टेंथ की बात करनी पड़ेगी। टेंथ में यहाँ पर जीडी दिल्ली पुलिस और दिल्ली पुलिस का कांस्टेबल भी है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भी है, ठीक है। इतनी पोस्टें आपके पास हैं। तो यानी दिल्ली पुलिस की वैकेंसीज मतलब पुलिसिया जितनी भर्ती होती है ना, ज्यादातर मैं आपको बात करूं अगर कांस्टेबल लेवल पे है वो, तो वो आती है आपके दसवीं के बिहाफ पर, और जितनी एसआई लेवल की पोस्टें होती हैं वो आती हैं आपकी, हाँ वो आती हैं आपकी बारहवीं या ग्रेजुएशन के बिहाफ पर, ठीक है। चलिए, हाँ अभी सब बता रहा हूं। ये मैंने पहले तो आपको देखो, ये जो आपके तीनों विभाग हैं आपके बैंक, एसएससी और रेलवे, इन तीनों विभाग में आपके लिए किस किस लेवल की वैकेंसी आती है वो मैंने आपको बताई। देखिए जितनी भी पुलिस की वैकेंसी होती है उसमें जब हम सेंट्रल गवर्नमेंट में बात करते हैं तो मेल की जो हाइट है अमूमन 170 सेंटीमीटर मांगी जाती है, अमूमन यानी मैक्सिमम पोस्ट में 170 सेंटीमीटर मांगी जाती है आपकी, ठीक है ना। हाँ अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो 170 सेंटीमीटर हो गया। उसके बाद अगर मैं बात करूं फीमेल्स की तो फीमेल की एक सेंटीमीटर होती है आपकी हाइट, यानी मेल और फीमेल की अमूमन। लेकिन Delhi police head constable ministerial में इसका थोड़ा सा फर्क है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मांगी गई मेल की हाइट, बाकी कहीं नहीं मांगी गई है।